Mumbai पुलिस ने उन्नीस सौ बानवे के एक कुख्यात गैंगस्टर को 32 साल बाद गिरफ्तार कर लिया है, जो जेजे अस्पताल में ए के फोर्टी सेवन राइफल से फायरिंग के मामले में फरार था। लेकिन अब क्राइम ब्रांच की एंटी एक्सटॉर्शन स्क्वाड ने उसे पकड़ लिया है। उन्नीस सौ बानवे में Dawood Ibrahim के निर्देश पर आरोपी और उसके साथियों ने जेजे अस्पताल में गैंगस्टर अरुण गवली गिरोह के शैलेश हल्दनकर पर अंधाधुंध फायरिंग की थी, जिसमें शैलेश और दो पुलिसकर्मी मारे गए थे। इसके बाद से आरोपी फरार था। आपको बता दें कि हल्दनकर की हत्या गैंगस्टर Dawood Ibrahim के बहनोई इस्माइल पारकर की हत्या का बदला लेने के लिए की गई थी। Mumbai पुलिस ने हाल ही में जांच के दौरान पता चला कि आरोपी उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर सेंट्रल जेल में बंद था, जहां उसने अपनी पहचान छिपाने के लिए फर्जी नाम का इस्तेमाल किया था। पुलिस ने विशेष टाडा अदालत से प्रोडक्शन वारंट प्राप्त कर आरोपी को 25 अक्टूबर 2024 तक हिरासत में लिया है।